देश में छेडा मंदर मस्जिक पर संग्राम काशी मतुरा पर तीज हुआ घमसान अब कुतुम मिनार पर महा भारत अयुद्या के बाद काशी मतुरा ताज महल और अब कुतुम मिनार को लेकर संग्राम छड़ गया है अब दश्र विख्यात कुतुम मिनार का नाम बदले जाने की मांग की जाने लगी है इसको लेकर कुतुम मिनार पर हिंदू संगठन धर्णा प्रदशन कर चुके हैं कुतुम मिनार पर बैठ कर हनुमान चालिसा कर चुके हैं हिंदू संगठन कुदुब मिनार के नाम बदल कर विष्ण रस्तंभ करने की मांग किया है कुद्व मिनार पर सियासी महभारत को सिन पहले ही शुरू हुआ है और अब इसकी धार लगतार तेज होती जा रही है अतिहास के पंनों को पल्टे तो उसमें दर्ज है की कुद्व मिनार का निर्माण कुद्व बद्व दिन एबक ने शुरू किया था 1993 . agu can कुद्व बद्वाद्व दिन एबक में निर्माण शुरू करवाय था कुतुब अधिन की मृत्यू के बाद एल्दु तमिश ने निर्मान को आगे बढ़ाया एल्दु तमिश ने कुतुब मिनार की तीन और मंजिले बनवाई बाद में फिरोश्रा हक्तुगलत ने मिनार की पाचवी मंजिल का निर्मान कराया कुतुब मिनार अपनी उचाई के लिए देश और दुनिया में मश्रूर है लेकिन इन दिनों कुतुब मिनार पर हिंदू संगठन की नजर टेड़ी हो गई है दर असल हिंदू संगठन की दलील है कि कुतुब मिनार परिसर में भगवान गनेश की कई मुर्ती है परिसर में विश्णु भगवान की भी मुर्तियों का दावा किया जाता है शिप गौरी सुरी देवता समेथ हिंदू देवी देवताओं की मुर्तिया है कुत्म मिनार की प्रविश्द्वार पर A.S.I. का बोड लगा है जिस पर 27 हिंदू और जयन मंदर के बारे में जिक्र है A.S.I. बोड में हिंदू और जयन मंदर तोड़ कर उनके अवशेसों से बनाई गई बात लिखी हुई है इतियासकार बियम पांडे ने कुत्म मिनार को लेकर एक किताब लिखी जिसका नाम है कुत्ब मिनार एंड, एड्स, मॉन्यूमेंट्स जिसमें लिखा है कि कुत्ब मिनार परिसर में कुवत असलाम मस्जिद है मस्जिद की पूरों की ओर से प्रभीश करते हैं तो वहाँ जो इस्ट्रक्चर है वो असल इस्ट्रक्चर है मुझे लगता है कि असल मंदर यहीं थे कुछ इधर उधर भी रहे होंगे जहां से उन्होंने स्ट्ब और पत्थर के अन्य टुकडे लाकर इनका इस्तेमाल किया हालिया घटनाओं से साफ हैगी अपकाशी मथुरा और ताज महल को लेकर मामला गरमाया हुआ है ऐसे में हिंदू संगिठन कुतुम मिनार की नाम बदलने की मांग जोर-शोर सी करने लगे है कुतुम मिनार को विश्ण इस्तंभ नाम रखने की मांग करने लगे है मस्जिद परिसर के अंदर मौझूद देवी देवताओं की पूजा अर्चना की अधिकार की मांग अभी कोट में पेंडिंग है ग्याचिका करता गनीश भगवान समेथ तमाम भगवान की मुर्तियों हटाने की मांग कर चुके हैं इसके पहले 25 मार्च को नैशनल मौन्यूमेंट अथोरिटी की चेयर्मेंट तरुन विजय ने संस्कृती मंत्राले को एक पत्र लिखा ये बहुत शर्मनाख है कि मस्जिद परिसर के अंदर भगवान का नीश जी की मुर्तियों पिहद अपमान जनके सिती ने रखी हैं एक मुर्ति ऐसी जगह है जहां लोगों के पैर लगते हैं वहीं दूसरी जाली में बंध हैं उन्हें वहाँ से हटा कर नैशनल मूजियम जैसी दूसरी जगह पर रखा जा सकता है बिलाल दिल्ले की एक कूट ने मुर्तियां हटाने की मना ही करने साकेत कूट ने एयासाई को नरदेश दिये हैं कि कुपत उलसलाम मस्जिद परिसर में रख्यों ही भगवान कनेश की मुर्तियों को परिसर से ना हटाए जाए कुटुब मिनार को युनिसको ने साल 1993 में विश्व धरोहर स्थल खोशित किया था इसकी उचाई 72.5 मीटर है और इसका व्यास 14.32 मीटर है शिकर तक कौशने परिया 2.5 मीटर तक रह जाता है इसको देखने के लिए देश विदेश से काफी सैला नहीं आते हैं लेकिन अब जब इसको लेकर विवाद करवा गया ऐसे में अब सभी की नजर कोट के उपर टिकी हुई है मस्जिद परिसर में रखे मुर्तियों को लेकर कोट के आदेश अब देता है लेकिन एक बात तो साफ है कि जिस तरह से नाम बदलने के माग उठ रही है तेर सवेर एस परण और तेश हुनार लाज़मी है